Hello my YouTube family, good morning. तो मॉर्निंग का टाइम है और मॉर्निंग के अभी बजे हैं साढ़े सात या पौने आठ और मैं आज खा रही हूँ चाय बिस्किट। आज है संडे, तो संडे स्पेशल। और ये देखिए आज ना आ, केबल कनेक्शन पर मूवी लगी हुई थी पुष्पा, जो कि आजकल ज़्यादा ही ट्रेंड में है, तो मॉर्निंग में ही लग गई थी। नाश्ते के लिए बना रही हूँ पोहे। ये देखिए मिर्ची अच्छे से फ्राई हो जाती है ना तो अच्छा लगता है। तो सुबह सुबह में पुष्पा फिल्म लग गई थी, इस वजह से आज काम में बहुत ज़्यादा देरी हो गई, क्योंकि मैं भी थोड़ा बहुत देख रही थी बीच बीच में, क्योंकि ज़्यादा ट्रेंडी है इस वजह से। तो नाश्ता हम कर रहे थे साढ़े दस बजे और राज नाश्ता करके चला गया। मैं और खुशी अभी बैठे हैं नाश्ता कर रहे हैं। तो बस अभी मैं ब्रेकफास्ट कर लूँगी और फिर बाद में मिलूँगी। काय नाश्ता करून घेता एवढं घाण झाडवान माय झाडवान शाने सारखी।
तेरी झलक शर्फी श्रीवल्ली नैनो भटक बर्फी। तेरी झलक शर्फी श्रीवल्ली ने भटक तरसी।
ही कोणती पद्धत आहे झाडू मारायची अशी?
अपन कभी झुकेगा नहीं साला।
हो, तुझ्या पुष्पाचे भूत काढू का? हे पुष्पा मूवी लागली तेव्हापासून भूत लागलं हे पुष्पाचं। आपण कधी झुकेगा नाही चालत. चल व्यवस्थित झाडू मार,
अपन कभी झुकेगा नहीं साला।
झाडू मार, झाडू मार व्यवस्थित। तो पुष्पा फिल्म जब से देखी है ना खुशी ने मॉर्निंग में, तब से बस वो उसी फिल्म के डायलॉग बोले जा रही है, बोले जा रही है। और हर एक बच्चे की ज़ुबान पर, हर एक पर्सन की ज़ुबान पर वही मतलब सॉन्ग चल रहा है पुष्पा का, और वही बातें चल रही थी। तो हमारे यहाँ पर तो आज ज़्यादा ही मतलब ये हो गया था। तो आज हस्बैंड ने चिकन लाए हैं तो मैं चिकन करी बनाऊंगी, प्लस बाजरे की रोटी बनाऊंगी। और बाजरे की रोटी की जो रेसिपी है ना वो मैं आपको पहले ही बता दूं कि मैं मेरे चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। बाजरे की रोटी का एक वीडियो है और जो मक्के की रोटी होती है उसका भी एक वीडियो है, तो आप ज़रूर से चेकआउट करना। तो बस मैं यहाँ पर चिकन वगैरह वॉश कर लिया और बॉईल करने के लिए मैंने फ़िश का जो ऑयल बचा हुआ था ना, मतलब फ़िश फ्राई करा था वो, तो वो वाला ऑयल मैंने यूज कर लिया था, क्योंकि फिर वो वेस्ट चला जाता इस वजह से मैं सब्जियों में नहीं डालती, बट अभी मैं सिर्फ बॉईल कर रही थी तो इस वजह से इसमें तो चल जाएगा। तो बस यहाँ पर अभी मैं एक तरफ क्या करूँगी कि मसाला बनाना है तो प्याज रख दूँगी। तो हमारे यहाँ पर महाराष्ट्र में अलग काइंड ऑफ का मसाला बनाते हैं, उसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, आप ज़रूर से देख लेना, चेकआउट कर लेना। तो खाना बनाते बनाते थोड़े बहुत तो बर्तन निकल ही जाते हैं, तो मैं यहाँ सोच रही थी कि ये बर्तन मैं समेट लूँ, क्योंकि फिर जगह भी थोड़ी सी मतलब पेस मिल जाता है हमें यूज करने के लिए। और मेरा जो किचन है वो ज़्यादातर मतलब इतना बड़ा तो है नहीं, और वैसे सभी बोलते हैं कि आपका <laughs> किचन बड़ा है, पर मुझे लगता है कि मतलब होता है ना कि, कि कोई भी चीज़ हो चाहे कितनी भी हो हमारे पास, हमें वो छोटा ही लगता है, हमें कम ही लगता है। तो ऐसा होता है यार, जिसके पास नहीं होता उसे ऐसा लगता है कि जितना है उतना ही बहुत है, और जिसके पास होता है उसे ऐसा ही लगता है कि इससे और ज़्यादा होना चाहिए। तो बस यही हमारी कभी मतलब ज़रूरत तो पूरी होगी नहीं और ख़त्म भी नहीं होगी, हमारे सपने भी ख़त्म नहीं होंगे। तो मैंने बाजरी का आटा लगा दिया था और उसके बाद मैंने सब्ज़ी वगैरह बना ली। तो मैंने सोचा उसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दूँ, तो धनिया पत्ती मैंने अच्छे से चुन के और एक डब्बे में भर दिया है। मैं ऐसे ही रखती हूँ। तो ये देखिए सब्ज़ी मैंने अभी अभी बनाई है, इस वजह से उसको अभी तक बॉयल वगैरह नहीं आया है, उबाल नहीं आया है। तो बस मैं इसे चला लूँगी और उसके बाद मैं बाजरे की रोटी डालूँगी यही वाले चूल्हे पर, इस वाले गैस पर, क्योंकि ना ये इसका जो फोर्स है ना वो बड़ा है, तो यहाँ पर अच्छी फुली फुली बाजरे की रोटी आती है। तो ये देखिए सब्ज़ी मेरी बन गई। सब्ज़ी बनने के बाद ही मैं बाजरे की रोटी बनाऊँगी। तो सब्ज़ी मेरी बन गई थी तो मैंने दूसरे वाले गैस पर ट्रांसफ़र कर दिया। अभी मैं बाजरे की रोटी बनाऊँगी। तो ये देखिए बाजरे की रोटी मेरी मस्त ऐसी फुली फुली सी, और तीन या चार बनाऊँगी छोटे छोटे। वैसे मैं छोटी तो नहीं बनाती, बड़ी ही बनाती हूँ। ये देखिए कैसे टमाटम बलून के जैसी हमारी बाजरे की रोटी फूल चुकी है। वीडियो ज़रूर से देखना, पूरा वीडियो बनाया है मैंने इस टॉपिक पर। टुडेज़ लंच तो ये देखिए, ये है चिकन करी मस्त तरी वाली और बाजरे की रोटी, यहाँ पर नमक, ये नींबू, प्याज और राइस। ये है हमारा आज का लंच। तो राज देखिए क्या खा रहा है राज। राज को पसंद है सूप, उसको ग्रेवी वाली ये जो तरी वाली सब्जी है ना ये नहीं पसंद आती, उसको सूप पसंद आता है। और खुशी देखिए यहाँ पर क्या खा रही खुशी।
क्या बोलती पब्लिक।
पुष्पा क्या खा रही है पुष्पा? मिर्ची का ठेचा।
चलो ये मेरे हस्बैंड की प्लेट लग गई है, मैं दे देती हूँ अभी। खाना वगैरह खाया, उसके बाद फिर बर्तन वगैरह समेटे और उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा ना लेट गई थी, सो गई थी, थोड़ा सा रेस्ट करा, आराम करा मैंने। और आज मैंने पीसा था बाजरी का तो मैंने सोचा कि चक्की को मैं साफ़ कर लूँ तो मैंने साफ़ नहीं करा। ऊपर का जो उसका ये था ना, वो भी मैंने वॉश कर लिया और उसका जो आटा निकलता है वो वाला भी मैंने वॉश कर लिया। तो नीचे का जो मशीन था ना, बस वही मैंने रहने दिया। तो मैंने वॉश करके उनको धूप में सुखा लिया था और अभी मैं उसे अच्छे से पैकिंग करके रख दूँगी। तो चक्की को ना मतलब दो तीन बारी आटा पीसने के बाद अच्छे से क्लीन करना चाहिए मतलब डीपली क्लीन करना चाहिए। और चक्की क्लीन करने का एक वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, अगर आपको देखना हो तो वो भी चेकआउट कर लेना। अगर लिंक मिलेगी तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी इस वीडियो का लिंक। चक्की कैसे साफ़ करते हैं जो घर में होती है, घर घंटी उसे बोलते हैं। तो बस वो वीडियो आप देख लेना। तो हमने खाना वगैरह अच्छे से खा लिया, साफ़ सफाई हो गई, सब कुछ हो गया। उसके बाद मैंने सोचा ये चक्की को अपनी जगह पे सेट कर दूँ। और कोई भी चीज़ ना मुझे उन मतलब उसकी जगह पर जब तक चली ना जाए ना, तब तक मुझे <laughs> चैन नहीं मिलता। तो वैसे ये चक्की तो मैं तभी रख देती दोपहर में, पर इसके जो बर्तन थे ना वो मैंने वॉश करे थे तो वो सूखे नहीं थे प्रॉपरली। और इन दिनों ना मतलब धूप वगैरह ज़्यादा नहीं गिरती है, क्योंकि विंटर का सीज़न चल रहा है तो इतनी ज़्यादा धूप नहीं होती। धूप होती है पर इतनी ज़्यादा कड़क वाली नहीं होती। तो बस मैं यहाँ पर अभी इसे रख दूँगी और मेरे ब्लॉग का भी एंडिंग कर लूँगी। आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर से कमेंट में बताना। और खुशी का पुष्पा का जो भूत है ना वो अभी भी उतरा नहीं था। तो बस आज का वीडियो आपको पसंद आया हो ऐसा मुझे लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।